दोस्तों ओप्पो कंपनी से निकलने वाली realme कंपनी आज के टाइम में लो बजट रेंज में काफ़ी सारे स्मार्टफोन लॉन्च कर देती है, जितने ओप्पो कंपनी लॉन्च नहीं कर पाती। हालांकि ओप्पो महंगे स्मार्टफोन ज़्यादातर लॉन्च कर रही है। तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूं ओप्पो ए सीरीज़ और Realme 11 सीरीज़ के दो 5G smartphone, जिसमें हमारे पास है oppo A78 5G और Realme 11x 5G। इन दोनों की करेंगे unboxing और कंपेरिजन एक साथ देखेंगे कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए रहेगा सबसे बेस्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों स्मार्टफोन के प्राइस को जान लेते हैं। दोस्तों eight G B one twenty eight G B के इंटरनल स्टोरेज के साथ oppo A seventy eight five G मिल रहा है अठारह हज़ार रुपये का। वहीं eight G B one twenty eight G B के इंटरनल स्टोरेज के साथ Realme 11x मिल रहा है सोलह हज़ार रुपये का। दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स आते हैं अलग अलग कलर के, ब्लैक फॉन्ट में सारी डिटेल्स को मेंशन किया हुआ है। बैक साइड में कुछ हाईलाइट फीचर्स जिनके बारे में आगे बात करेंगे। दोस्तों बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। वीडियो ज्यादा लंबी ना हो, बॉक्स एसेसरीज को निकाल के हमने बाहर रख दिया है। दोनों स्मार्टफोन दे रहे हैं फोन को सेफ्टी देने के लिए फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन के कवर, अलग अलग टाइप के, थोड़ा ब्लैकिश और ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट कवर मिलता है व्हाइट कलर का। इसके बाद जो चार्जर अडेप्टर दोनों स्मार्टफोन के साथ मिलेंगे वो है 33 वोट के सुपर वूक, जो कि मोबाइल को आधे घंटे में ही 50% चार्ज कर लेते हैं। यूएसबी केबल दोनों में बिल्कुल same type A to type C ही दी गई है। और अब आते हैं दोनों स्मार्टफोन पर। फ्रंट लुक देखिए दोनों स्मार्टफोन का। सबसे पहला जो अंतर है वो आपको यहाँ पर साफ साफ नजर आ गया होगा। Oppo A78 इतना महंगा स्मार्टफोन होने के बाद भी ड्रॉप नॉच डिस्प्ले के साथ आ रहा है, जबकि 11x में आपको पंच होल डिस्प्ले मिल जाती है। प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड दोनों स्मार्टफोन पर लगा हुआ मिल जाता है। बैक साइड का लुक देखिए, प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी मिलती है दोनों स्मार्टफोन में, बिल्कुल फ्लैट बैक पैनल जहां पर हल्का फुल्का लाइट का रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। realme Oppo की ब्रांडिंग, कैमरा मॉड्यूल दोनों स्मार्टफोन के अलग अलग टाइप के हैं। यहां पर देखें तो डुअल कैमरा के साथ आते हैं दोनों ही स्मार्टफोन, जहां आपको Oppo A78 में मिलेगा 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा, 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा मिल जाता है Realme 11x में। 2 मेगापिक्सल के डेप्थ सेंसर कैमरा दिए गए हैं दोनों स्मार्टफोन में विद एलईडी फ्लैश लाइट, और फ्रंट में दोनों ही स्मार्टफोन दे रहे हैं 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। कॉर्नर चारों तरफ से राउंडेड, साइड पैनल बिल्कुल फ्लैट, राइट साइड में पावर ऑन की, फिंगरप्रिंट सेंसर भी पावर ऑन की पर मिलता है दोनों स्मार्टफोन में। वॉल्यूम रॉकर्स यहाँ पर ओप्पो लेफ्ट साइड में दे रहा है, ऊपर की side secondary mic noise cancellation के लिए मिल जाता है, और ओप्पो में डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट मिल जाता है। लेफ्ट साइड में सिम ट्रे, बॉटम में 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर्स दिए गए हैं। दोनों स्मार्टफोन की पावर को तो हमने ऑलरेडी ऑन करके रखा हुआ है, इनकी ब्राइटनेस को भी 100% किया हुआ है। तो 600 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस ओप्पो में, 680 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस realme में दी गई है। एज और बेजल्स दोनों स्मार्टफोन के कॉर्नर ऊपर से पतले पतले, नीचे चिन्ह थोड़ी सी ज्यादा देखने को मिलेगी। आइकन एक जैसे, स्क्रॉल अप करते ही सारे के सारे एप्लीकेशन जो फोन में मौजूद है वो यहाँ पर देखने को मिल जाती है। टच दोनों का स्मूथ और फास्ट है, लेकिन 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ ओप्पो और 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ realme आता है। इसके अलावा 6.56 इंच की H D plus I P S L C D मिलती है ओप्पो में। एस्पेक्ट रेशो है twenty to nine, screen resolution seven twenty into sixteen twelve pixel, pixel density two sixty nine P P I की मिलती है। वहीं Realme 11x में आपको मिल जाती है 6.72 इंच की full H D plus I P S L C D, जिसका aspect ratio twenty to nine, screen resolution ten eighty into two thousand four hundred pixel, pixel density three ninety two P P I की दी गई है। हाइट में भी थोड़ा अंतर है, one sixty three point eight millimetre की हाइट ओप्पो में, one sixty five point seven millimetre की हाइट आपको realme में मिलती है। थिकनेस seven point nine M M, seven point eight M M, काफ़ी स्लिम है दोनों स्मार्टफोन। 190 ग्राम का है realme, 188 ग्राम का है ओप्पो। 5000 एम एच की दोनों स्मार्टफोन पर बैटरी लगी हुई है। दोनों ही स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 के साथ आते हैं, जहां दोनों में आपको मिलेगा 2.2 गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर, चिपसेट अलग अलग। मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 का चिपसेट मिलता है ओप्पो में, मीडियाटेक डायमेंसिटी 6100 प्लस का चिपसेट मिलता है आपको realme में, जो बेस्ड है सिक्स एन एम के फैब्रिकेशन पर, ओप्पो बेस्ड है सेवन एन एम के फैब्रिकेशन पर। ग्राफिक माली जी फिफ्टी सेवन के मिलते हैं। एट जी बी रैम मिलती है दोनों स्मार्टफोन में, L P D D R four X की वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज मिलता है। Storage type U F S two point two और एक्सपेंडेबल मेमोरी वन टेराबाइट तक दोनों स्मार्टफोन में बढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक नज़र हम दोनों स्मार्टफोन के कैमरा पर डालते हैं, तो ये हमने दोनों स्मार्टफोन के रियर कैमरा को ओपन कर लिया है। कैमरा क्वालिटी कुछ ऐसी दोनों स्मार्टफोन के आपको देखने को मिलेगी। जूमिंग पावर ज़्यादा realme में मिलती है, ट्वेंटी एक्स तक का जूम सपोर्ट कर लेता है, ओप्पो करता है टेन एक्स तक का जूम सपोर्ट। ये दोनों स्मार्टफोन के फुल जूम क्वालिटी। और ये है दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट सेल्फी कैमरा जो एट मेगापिक्सल के हैं और कमाल के कैमरा मिल जाते हैं दोनों स्मार्टफोन में। फ्रंट में जूम सपोर्ट तो नहीं मिलता दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट सेल्फी कैमरा में। तो ओवरऑल देखा जाए तो अपनी अपनी विशेष खूबियों के साथ आ रहे हैं दोनों स्मार्टफोन। लेकिन बात आती है कौन सा स्मार्टफोन हमें परचेज करना चाहिए। सबसे पहले आप सभी की पसंद मैटर करती है, लेकिन फिर उसके बाद हम बताएं तो मुझे यहाँ पर पर्सनली Realme 11x ज़्यादा बेटर लगा। दो हज़ार रुपये बच जाएंगे और इससे अच्छा स्मार्टफोन मिलेगा आपको realme का। ओप्पो यहाँ पर मोबाइल बुरा नहीं है दोस्तों, इसका प्राइस बहुत बुरा है, अट्ठारह हज़ार रुपये कम नहीं होते दोस्तों। ऊपर से यहाँ पर पंच होल डिस्प्ले भी नहीं मिलती, ना फुल एच डी प्लस display दी गई है, नॉर्मल सा प्रोसेसर इसमें मिलता है। रैम स्टोरेज ठीक ठाक है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन यहाँ पर नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट ही दिया गया है, जबकि वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलना चाहिए था हमें इस फोन में। और कम से कम सिक्सटी सेवन what का तो सुपर वूक चार्जर मिलना ही चाहिए था, क्योंकि अठारह हज़ार रुपये जो खर्च कर रहे हैं हम। बाकी अपनी अपनी पसंद आप कमेंट बॉक्स में बताइए।